अभी सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल पीशुर टीवी को और देखिए वीडियोस सबसे पहले देखिए यदि बेटे बेटी की आयू बहुत हो गई है और साधी बिवाहा में बहुत बिलंब हो रहा है तो ऐसी इस्थिती में हमें जो सास्त्री बिधी से अनुष्ठान बतलाए गए हैं उनका आस्रे ले लेना चाहिए पहली बात तो यह है कि समय रहते बेटा बेटी का बिवाहा कर दें हम लोग कई वार यह करते हैं कि जिस समय उनके बिवाहा का योग होता है उस समय हम ध्यान नहीं देते, अभी तो बच्चे बहुत छोटे हैं, पड़ा ही कर रहे हैं, अभ उस समय छोटे समझ करके हमने विवाहा नहीं किया, अब उनका जो ग्रहों की इस्तिति के अनुसार विवाह का जो समय था, जो उनके प्रवल योग विवाह के थे, वो समय हमने प्रमाद में अत्वा किनी किनी कारणों से निकाल दिया जब वहाई योग निकल जाएगा तो फिर योग दोबारा बनने में बड़ी कठनाई होती है बिलंब होता है आज कल ऐसी समस्यां बहुदा समाज में देखी जाती हैं बेटियां स्यानी हो रही है उनके लिए उपयोग साधी विवाहर ना हो पाने का एक बहुत बड़ा कारण तो यह है कि आज हम समाज से उतना अच्छे से जुड़ कर नहीं रह पाते जिसकी आवश्यक्ता है हमने देखा है पिछले समय में हमारे बुजर्ग कितने सामाजिक हुआ करते थे सामाजिक आयुजनों को अटेंड क ताती सब लोग एक दूसरे के हां कारी क्रमों में पहुंचते थे मिलते थे रहते थे उठते थे बैठते थे जिससे कि तमाम तरह कि उनकी चर्चाय होकर के और तमाम संबंध बेटा बेटी के वहीं निश्चित हो जाये करते थे दूसरी बात यह है कि जैसे बेटे की साधी नहीं हो रही है तो उसके लिए दुरगा शप्त सती में जो मंत्र है हम कई बार बता चुके हैं पत्नी मनोर अमांदेही मनोर प्रतानु सारनीम तारनीम दुरग संसार सागरश कुलूद भवाम इस देवी मंत्र का आस्रेली जी निश्चित ही आपके लिए बहुत अतिशिक्र सफलता मिलेगी हम पूरे जुम्मेवारी से पूरे विस्वास के साथ और पूरे आपको विस्वास पूरवा कह रहे हैं कि आपको बहुत जल्दी लाब मिलेगा इस मंद्र का आप जाप करवाईए किसी अच्छे ब्रहमन को बुला करके साथ महीं अपनी कुंडली जरूर जो जन्मकुंडली है जन्मांक है उसमें सप्तम जो भाव होता है उस सप्तम भाव से दांपत्य सुख देखा जाता है उस ग्रह की स्तिति क्या है सप्तम भाव में वहां किस ग्रह की द्रश्टी है कौन से वहां के स्वामी है रासी स्वामी कौन है आधी-आधी विचार किय जाता है तो जहाँ में सूरी का संबंध होता है साथ हुए सूरी में स४ाइय कर ना चाहिए ए शूरी को प्रसंने करने के लिए व्पाइय किये जाते हैं तरह तरह के व्पाइय बतला है तो तो आप किसी अच्छे जोतिसी से अपने कुंडली भी दिखवा सकते हैं, उसका प्रामर्स प्राप्त कर लें, साथ में ही आप ये देवी जी का अनुष्ठान करें, इससे बहुत लाव आपको प्राप्त होगा, कि मल पतनी नहीं वलकि सुयोग को पतनी प्राप्त होगी, पत दंबागी क्रपास से निश्चित आपको ऐसी पतनी प्राप्त होगी, हमारा खुब आसिरवाद है, आपका घर जल्दी बसे, और आपका घर प्रसन नतास से भरा रहे हैं, आपको सुयोग को पतनी प्राप्त हो.